Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने सुना होगा 5G trial के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सरल शब्दों में बताऊंगा कि 5G trial जो आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ये है क्या, चाइना इन ट्रायल को लेकर गुस्सा क्यों है। हाल ही में आपने जो ये आर्टिकल्स देखे होंगे कि China expresses concern regret over India's 5G exclusion, इसका मतलब क्या है और यूएसए यहाँ पर भारत की तारीफ क्यों कर रहा है 5G trial में चाइना को बाहर रखने के निर्णय को लेकर। तो सब कुछ यहाँ पे मैं आपके लिए करूंगा क्रिस्टल क्लियर। सबसे पहले बात करते हैं 5G trial के बारे में कि ये आखिर है क्या। नाउ जैसे आप सब लोग जानते हैं कि 5G की फुल फॉर्म है फिफ्थ जनरेशन। ये है fifth generation cellular network technology का। यहाँ पर पहुँचने में हमको 40 साल से ऊपर लग गए, क्योंकि आप अगर 1980 में देखो तब हमारे पास था 1G, उसके बाद 1990 में आया 2G, उसके बाद अर्ली 2000 में 3G आया, फिर आपने देखा कि 2010 के बाद आया 4G, और 4G speed से भी अब बात की जा रही है कि 20 गुना तेज स्पीड मिलेगी आपको इन 5G network. हालांकि जो ये 20 गुना ज़्यादा स्पीड वाली बात है ये ज़्यादातर थ्योरी पर बेस्ड है। इन रियलिटी आपको अगर 10 गुना ज़्यादा स्पीड भी मिल जाए तो वो भी मैं कहूँगा काफ़ी क्रांतिकारी होगा। इससे ओवरऑल जैसे हम फंक्शन करते हैं, जैसे हम ड्रोन्स को कंट्रोल करते हैं, जैसे हम कार्स को ड्राइव करते हैं, सब कुछ रेडिकली चेंज हो जाएगा आने वाले कुछ सालों में thanks to 5G। Now India की अगर हम बात करें तो हमारे देश में कुछ हद तक एक कॉमेडी चल रही है। कॉमेडी ये है कि आप अगर अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे जाओ या फिर कहीं भी मार्केट में आप अगर जाओगे तो आपको वहाँ पर 5G के फ़ोन तो मिल जाएंगे, मगर 5G network अभी भी भारत में ऑपरेशनल है नहीं। ये कुछ हद तक ऐसा ही है जैसे आज से कुछ 10 साल पहले कई हमारे गांव थे, वहाँ पे लैपटॉप आ गए थे मगर बिजली नहीं आई थी। खैर अब भारत में भी कभी ना कभी 5G तो लेके आना है, तो भारत सरकार ने उसी की पहल करी है। भारत सरकार का जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, इसने हाल ही में ये कहा कि जो हमारे देश में telecom सर्विस प्रोवाइडर हैं, जैसे कि Bharti Airtel, Reliance Jio Infocomm, Vodafone Idea, MTNL, इन सब कंपनीज को इकट्ठा किया और ये यहाँ पे इनको ऑर्डर दिए कि 5G technology के ट्रायल करो, मतलब कि टेस्ट करो हमारे देश में कि क्या आप लोग 5G technology operate कर पा रहे हो, जो बहुत सारे यूजेस होंगे 5G के, क्या आप उनको अपने नेटवर्क पे चला पाओगे। तो अभी के लिए क्या हो रहा है कि ये सब जो कंपनीज हैं यहाँ पर, भारती एयरटेल, वोडाफोन, MTNL, ये सब इक्विपमेंट परचेज कर रही है, इक्विपमेंट खरीद रही हैं बाहर की कंपनी से, जैसे कि एरिक्सन, नोकिया, सैमसंग या फिर सी डॉट। ये जो कंपनियां हैं ना यहाँ पर, एरिक्सन, नोकिया, सैमसंग वगैरह, ये सब प्रोवाइड करेगी 5G equipment. 5G equipment क्या है? देखो 5G equipment सिर्फ मोबाइल फ़ोन नहीं होता, उसके अलावा बहुत कुछ और यहाँ पे आपको चाहिए होता है। आपको टावर चाहिए, आपको रिसीवर्स चाहिए, उसके अलावा यहाँ पे आपको राउटर्स चाहिए बहुत ही बड़े स्केल पर। तो ये सारा जो इक्विपमेंट है जो इस्तेमाल किया जाता है 5G technology को यूज़ में लाने के लिए, ये सब जो इक्विपमेंट है ये परचेज कर रही है ये सब कंपनीज एरिक्सन, नोकिया, सैमसंग और सी डॉट से। हाँ, मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि रिलायंस यहाँ पे कोई इक्विपमेंट परचेज नहीं कर रहा, क्योंकि रिलायंस यहाँ पर ये कह रहा है कि हम नेटवर्क भी खुद का यूज़ करेंगे और उसके अलावा जो हमारा ओरिजिनल इक्विपमेंट है वो भी हम खुद यूज़ करेंगे, हम बाहर की कंपनी से 5G का इक्विपमेंट परचेज नहीं करेंगे। तो रिलायंस को छोड़ के आप कह सकते हैं ये सब जो सारी कंपनीज हैं ये सब परचेज करेंगी 5G का इक्विपमेंट और उसके बाद भारत के विभिन्न एरिया में, चाहे हमारे गांव हो या फिर हमारे शहर हो, वहाँ पर ये लोग टेस्ट करेंगे 5G technology की स्पीड। और ये सब जो काम है ये चलेगा आने वाले छः महीने तक। पहले के जो दो महीने हैं ये भारत सरकार ने दिए हैं इक्विपमेंट को इकट्ठा करने के लिए कि जो भी आपको 5G related equipment चाहिए प्रोक्योर कर लो। उसके बाद के जो चार महीने हैं उसमें आप कर सकते हो 5G speed के ट्रायल्स पूरे इंडिया में। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि चार महीने लग जाएंगे बस ट्रायल करने में। देखो 5G technology में सिर्फ ऐसा नहीं है कि बस फ़ोन कॉल किया या फिर मोबाइल गेमिंग कर ली अपने मोबाइल फ़ोन पर। 5G technology अपने आप में बहुत कुछ लेके आएगी। यहाँ पे टेलीमेडिसिन में आप देखोगे बहुत तरक्की होगी। एक बार को इंटरनेट की स्पीड इतनी तेज़ हो जाएगी कि कोई भी पेशेंट आराम से अंडमान में भी बैठकर फुल प्रॉपर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बिना किसी बफरिंग, बिना किसी लेटेंसी के किसी दिल्ली में बैठे हुए डॉक्टर को अपनी जो बॉडी है, जो भी फिजिकल कंडीशन है, ये दिखा सकता है। एक प्रॉपर फिजिकल एग्जामिनेशन हो सकता है। तो ये सब जो पॉसिबिलिटीज़ है ये हमारे सामने है। तो इसलिए सरकार इंश्योर करना चाहती है कि जो भी भारत में इस वक्त कंपनीज हैं ये प्रॉपर तरीके से 5G speed को ऑपरेट कर पाएगी या नहीं। और ये सब करने के लिए भारत सरकार ने अभी के लिए इन कंपनीज को एक्सपेरिमेंटल स्पेक्ट्रम भी देने का वादा किया है। एक्सपेरिमेंटल स्पेक्ट्रम क्योंकि अभी के लिए स्पेक्ट्रम बेचा नहीं गया, या आप कह सकते हैं बस ट्रायल बेसिस पे सरकार ने कहा है कि ये जो स्पेक्ट्रम है ये यूज़ करो और चेक करो कि 5G में कितनी स्पीड आप यहाँ पे ला पाते हो। ना यहाँ पे आप पूछेंगे अच्छा चाइना की एंट्री कहाँ पे होनी थी, चाइना को कैसे नुकसान हुआ यहाँ पर? चाइना भी यहाँ पर ये वोडाफोन आइडिया, भारती एयरटेल की तरह कोई अपना जो 5G की सिम है ये बेचना चाहता था, तो इसका आंसर है नहीं। यहाँ पे जो बाकी कंपनी है ना, जैसे कि Ericsson, Nokia, Samsung, C dot, इन कंपनीज के साथ चाइना चाहता था कि चाइनीज़ कंपनीज भी यहाँ पर शुमार हो। प्राइमरली हुआवे और ZTE जो 5G का इक्विपमेंट है जो इंडियन कंपनीज परचेज करेंगी इन सब कंपनीज से, वो बिजनेस चाइना चाहता था कि इनकी कंपनीज को मिल जाए। मगर भारत ने बॉर्डर पे जो स्थिति है ये देखते हुए यहाँ पे निर्णय ये लिया कि इन कंपनीज की लिस्ट में चाइना यहाँ पे एंट्री नहीं करेगा, मतलब कि चाइना यहाँ पर 5G trial में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। हमने ऑफिशियली चाइनीज़ कंपनीज को ब्लॉक नहीं किया, मगर सिंस उनको इन्वाइट नहीं किया गया तो अपने आप आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर चाइना को एक्सक्लूड कर दिया गया है। और ये करने का क्या भारत ने कुछ रीज़न दिया है? देखो रीज़न यही है कि बॉर्डर पर चाइना के साथ अभी भी तनाव खत्म हुआ नहीं है। चाइना ने अभी भी अपनी जो सेना है बॉर्डर पर डिप्लॉय कर रखी है और ऐसे वातावरण में भारत और चीन के रिलेशंस इंप्रूव नहीं हो सकते। तो आज के समय चाइना जो कर रहा है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, उसकी वजह से बिलियंस का यहाँ पे उनको लॉस हुआ है। और इस वजह से भी आप देख रहे हैं कि चाइना काफ़ी हद तक कंप्लेन कर रहा है, काफ़ी हद तक गुस्सा है कि हमको 5G trial से बाहर क्यों निकाला। ना यहाँ पर अगला क्वेश्चन ये आएगा कि चलो ठीक है, चाइना यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। मगर बीच में कुछ ये भी सुनने में आया है कि कोरोना का कुछ रिलेशन है इससे यहाँ पे 5G से, तो इसका आंसर देखो यहाँ पर जान लो, ये कच्ची पक्की इन्फॉर्मेशन है, व्हाट्सएप पे लोग शेयर कर लेते हैं, तो आप लोग ऐसी किसी बात पर विश्वास मत करिएगा ना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ठीक है, भारत में जो ये ट्रायल है स्टार्ट हो गया, तो भारत में ओवरऑल कमर्शियल लेवल पर 5G कब दिखेगा, कब तक हम बस 5G के जो फ़ोन है वही लेकर बैठेंगे, उस पर 5G use कब करेंगे? देखो अभी तो 5G के ऑक्शन होने हैं, अभी जो 5G का स्पेक्ट्रम है, अभी सरकार तो यहाँ पर ट्रायल बेसिस पर कंपनी को कहेगी कि ये लो थोड़ा सा 5G का स्पेक्ट्रम, यहाँ पे 5G को टेस्ट करो। अभी जो ये स्पेक्ट्रम है फिर बेचा जाएगा वोडाफोन को, रिलायंस को, भारती एयरटेल को। तो अभी जो ये ऑक्शन है ये होगा 2022 के शुरुआत में। तो ऑक्शन के बाद आप कह सकते हैं आराम से कमर्शियल लेवल पर 5G लॉन्च होगा मोस्ट प्रोबेबली 2022 के अंत में, या फिर ये भी हो सकता है 2022 के सेकेंड या फिर थर्ड क्वार्टर में। तो अभी भी आराम से एक से लेकर डेढ़ साल लगेगा कमर्शियल लेवल पर 5G को लॉन्च होने में इन इंडिया। और यहाँ पे हम अज्यूम करके चल रहे हैं कि ऑक्शन में 5G का जो ये स्पेक्ट्रम है कोई खरीदने भी आएगा, क्योंकि अभी के लिए सरकार ने जो रेट लगा रखा है 5G एयरवेज का 492 करोड़ रुपीस पर यूनिट, ये कई कंपनीज कह रही हैं कि बहुत ज़्यादा है, इतना ज़रा पर यूनिट ये कंपनीज पे नहीं कर पाएंगी। तो पॉसिबिलिटी ये भी है कि प्राइस को लेकर जो ये ऑक्शन है ये फिर से डिले हो जाए और ओवरऑल भारत में हो सकता है कि 5G दो ढाई साल बाद भी लॉन्च हो अगर प्राइस का इशू बना रहा। नाउ यहाँ पे आती है चाइनीज़ कंपनीज की नीड। नाउ चाइना में देखो जितनी भी कमियां हैं, हुआवे में जितनी कंपनियां हैं, जो ZTE कंपनी है चाइना की, इनके जितने रिलेशन हैं चाइनीज़ आर्मी के साथ, चाइनीज़ मिलिट्री के साथ, एक बात हमको एक्सेप्ट करनी होगी कि जो चाइनीज़ कंपनीज 5G का इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करती है ये काफ़ी सस्ता होता है कंपेयर टू नोकिया, एरिक्सन जो या बाकी कंपनीज हैं यहाँ पर सैमसंग। तो इंडियन कंपनीज को देखो यहाँ पे ज़रा पे करना पड़ेगा। हमारी कंपनीज के लिए ज़्यादा आप कह सकते हैं फ़ायदेमंद ये रहता अगर चाइनीज़ कंपनीज को एंट्री मिल जाती है 5G trial के ज़रिए और ये भी अपना इक्विपमेंट बेच पाती। मगर कहीं ना कहीं हमको जो नेशनल सिक्योरिटी है इसको ऊपर रखना होगा, जो नेशनल सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस है इसको हम इग्नोर कर नहीं सकते। तो आप कह सकते हैं कि ये जो लॉस है हमको झेलना होगा, इसका कोई ज़्यादा हमारे पास विकल्प है नहीं। एक विकल्प ये है कि रिलायंस इतने बड़े स्केल पर 5G का इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट कर दे कि ये ना सिर्फ अपनी कंपनी इवन भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया को भी ये इक्विपमेंट सेल कर पाए। हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि अगर ऐसा होता है तो रिलायंस की हो जाएगी complete absolute monopoly Indian telecom sector में। और अभी के लिए देखो जिस तरीके से स्थिति बन रही है, भारती एयरटेल के पास इतने फंड्स हैं नहीं, वोडाफोन आइडिया के पास इतने फंड्स हैं नहीं, तो मोस्ट प्रॉब्ली ऑक्शन में भी सबसे ज़्यादा जो स्पेक्ट्रम है वो भी रिलायंस ही परचेस करेगा। तो इससे लग यही रहा है कि इवेंचुअली भारतीय telecom मार्केट में एक सिंगल कंपनी की मोनोपोली होगी and that company will be Reliance. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे एसएससी, यूपीएससी, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की ऐप पर क्लिक करो, यहाँ पर, अ, एग्जाम पर, फॉर एग्जांपल यूपीएससी एग्जाम इस केस पे, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या आइकॉनिक कोर्स। प्लस कोर्स 12 महीने का आपको पड़ेगा पर मंथ 4125 का, मगर ये प्राइस पे मत कर देना। यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा 10% discount. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.